करेले को कुछ लोग कम पसंद करते हैं क्योंकि वो खाने में थोड़ा सा कड़वा लगता है, पर यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से करेले बनाएंगे ना तो वो बिल्कुल कड़वा नहीं लगेगा और सभी आपसे करेले की सब्ज़ी मांग मांग के खाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू कर लेते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मंजू और आप सबका kitchen lovers tv चैनल में हार्दिक स्वागत है। करेले को मैंने अच्छे से दो तीन पानी से वॉश करके कपड़े से पोंछ के रखा है। ये 250 ग्राम करेला है और ऊपर के भाग को और नीचे के भाग को हमने कट कर दिया है। करेले के छिलके को मैं नहीं निकालूंगी क्योंकि इस छिलके में कई पोषक तत्व होते हैं और इसके कई फायदे होते हैं। आप चाहो तो इसके छिलके को निकाल सकते हैं। इसके बीज को हम निकाल देंगे जो बीज ज़्यादा पके हुए हैं। करेले को हमने मीडियम साइज़ के पीस में कट किया है। आप चाहो तो अपने हिसाब से छोटे बड़े पीसेस में इसको कट कर सकते हैं। आधा चम्मच के करीब इसमें हम नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे। इसके बाद इसको वॉश कर लेना है। गैस पे हमने कढ़ाई को रख दिया और इसके साथ में हम डाल रहे हैं तीन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है। अब करेले को हम डालेंगे। करेले को हमने पहले से ही वॉश करके रखा था। अब करेले को हम तेज आंच पे कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे और इसके बाद गैस को हम लो कर देंगे और इसे हम ढक के तीन से चार मिनट के लिए रखेंगे ताकि ये करेले अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और ये चार मिनट के बाद इस लिड को हम खोलते हैं और आप देख सकते हैं करेले का कलर भी चेंज हो गया है और करेले अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बस इसे हम प्लेट में निकाल देंगे। अब इसी पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें हमें डालना है आधा चम्मच जीरा और साथ ही डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची। आप चाहो तो इसको कूट के भी डाल सकते हैं, मैं इसको ऐसे ही डाल रही हूँ। छः कली लहसुन की, आधा इंच अदरक का और दो हरी मिर्ची को हमने डाल दिया है और इसे हम कुछ सेकंड्स के लिए सौते करेंगे। तो ये देखिए अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची सौते हो गया। अब इसमें हम डालेंगे प्याज को। एक बड़े साइज़ प्याज को मैंने रफली कट करके डाल दिया है। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक ही इसको हम पकाएंगे। थोड़े से कड़ी पत्ते हम इसमें डाल देते हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छी आती है। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर को। एक बड़ा टमाटर को हमने रफली कट करके डाल दिया है। प्याज टमाटर को हम कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। आप चाहो तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो ये मसाला काफ़ी अच्छी तरह से भुन गया है और अब इसमें हम डालेंगे फ्राई किए हुए करेले को और इसे इन सारे मसालों के साथ मिक्स कर देंगे।
अब इसमें हमें डालना है पानी। तो यहाँ पे हमने आधा कप पानी डाला है और इसे मिक्स करेंगे। अब इसे हम ढक्कन दे के धीमी आंच पे पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तो ये पाँच मिनट हो गया है। इस लिड को हम खोल देते हैं और आप देख सकते हैं पानी पूरी तरह से सूख गया है और सब्ज़ी भी अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम लास्ट एक इंग्रेडिएंट डालेंगे, वो है दही। दो चम्मच हमने ताज़ी दही लिया है, इसे हमें अच्छे से फेंट कर डालना है। जब भी आप दही डालें तो गैस की आंच को आप धीमा कर दें और दही को आप लगातार चलाते रहिए, नहीं तो दही के फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दही डालने से करेले कभी भी कड़वे नहीं होंगे। और अब इसे हम दो मिनट के लिए धीमी आंच पे ढक के रख दिया है। दो मिनट के बाद इस ढक्कन को हम खोलते हैं। सब्ज़ी में जब तेल रिलीज़ हो जाए तो इसका मतलब यह है सब्ज़ी पूरी तरह से पक गई है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। आइए अब हम करेले को भी चेक कर लेते हैं। और ये देखिए, करेला पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है। गैस को हम बंद कर देंगे। आप चाहो तो इसके ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया स्प्रिंकल कर रहे हैं और इसे अब हम प्लेट में सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे आप लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।